चैने रिटिक में ता आ गय हैं तो अभी हम लोग देखने चल रहे हैं कि आटोकेट में 3D किस तरीके से बनाएंगे बहुत आसान तरीका होता है आटोकेट में 3D बनाने का बले वो देखेंगे क्योंकि उससे हमारा विजुलाजेशन स्ट्रॉंग होगा पर विजुलाजेशन स्ट्रॉंग होगा एक बार तो कोई टेंसरी नहीं है न फिर तो आप से अब कोई भी चीज का सेक्षान रिविशन बना सकते हो तरीके से जालिए सब्पोज मेरे पास प्लान तो पाले से रखे हुए है 3D के बड़ क्या बोलते हैं मैं चाहता हूँ कि आप खुछ से बार देख लें गासे करान बना रहा है울 तर 3D में तो बेटर space हो सपोजियें प्रोजेक्ट है ठीक है इस प्रोजेक्टक करें ब्ला करना है इस इस Uhrे प्रोजेक्ट तो अनजलैस परना है तो यह ego तो मैं कुछ इसका वर आपको देने वालों भी थोड़ा एडिटिंग भी इसके अदर है तो सबसे पहले 3D के लिए आद रखना है कि यह जो लेयर्स है ना इनकी जरूद नहीं है इनको आप हाइट कर दीजिए जो यह सब टेवल पिचेर हो रहा है इनको हाइट कर दो दो कैस सब्सक्राइब कर दो कि आपको टेक्स्ट की जरूद नहीं है अटादो और उसके बाद यहां पर एल ट्री ट्रीज उगरा का जरूद नहीं है फैन फर कार क्यों इससे सिस्टम हलका हो जाएगा और आराम से चलनने लगेगा पाकी कुछ चीजे गलती से वाल लेर पर आ गही है तो इनको आप चाहें तो क्या बहुते हैं तो इसके बाद उपें नहीं है है कि अधियूंत है बगालाबबग वही चीजे हमारे काम किये और. चैजसेảम उसमेलें का महातीब है हैं- इसे में काम किया है कि हम चाहते है is गाल और इस ona कि सब्सक्रांद है, अब अब यह वह इкий तुछ एक रिफ्पर कुछी तरीके से हट चुका है अब काम पे फोकस करते हैं तो गम करना है अगर हम को किसी चीज को 3-D मनाना है तो ध्यान से देख न अभी ठोड़ा सा फोकस करना कंव्स नहीं तो होजाओगे फोकस क्या करना है कीरिंव दियोर IS видео भी इभन टेलि आ uh जो कि अब चलो इसको मुझे 3D बनाकर के इसी को सम्मिट करना है तो सबसे पहला काम क्या करना होता है नीचे आप पर देखो सेटिंग पर देखो अपर सेटिंग में बना हूं 3D modeling, जैसे 3D modeling क्लिक करोगे तुरंत एक नया रिवन पैलेट कोल की आ जाएगा अब इस रिवन पैलेट के अंदर दोस्त आपको क्या करना है 3D बनाना है तो पहले आप क्या बोलते एक लेर बना लेजे 3D वाल का, थोड़ असते को यहां पर कलती से कुछ तो सबसे पहला काम क्या करना है सबसे पहला काम एक 3D बना लेना है तो यहां पर जिसका नाम दे दीजे, 3D वाल, सबसे पहला काम लेर बनाना, बड़ा असान हो जाता है लेर बनाने के बाए हमने काया हम इस लेर को यलो करण से रखेंगे, रख दो, अब कहा कहा 3D वाल बनानी है, तो हमने काया एक रेक्टेंगल लो पहले बताता हूँ, सिंपल रेक्टेंगल उठाना, रेक्टेंगल उठाने के बाद यहां से क्लिक करना और यहां तक पूरा क पहोद्ग एक और उसके बाद है जो की इस गारडें के नीचे का ऐए जो पेर इपित आ त पीट है तो विल्वा नहीं है यहां से यहां आक एक और के ओल्या यहां से लिएक यहां तक रिए एक और रेक्टेंगल लिया यहां से जहां पर वाल है आफकोस यह वाल है बाद में डोर विंडो की कटिंग करनी पड़ेगी नो डाउट पिर इसके बाद यहां से क्लिक किया और क्लिक करने के बाद लिए होगे वैसे तो देखो अंदर के वियूस की जरूरत नहीं पड़ती क क्योंकि अंदर कुछ दिखता नहीं तो इफ यू वांट अपिन लॉप्न लैंक इनर इलिए उन को पैन पर अभी मैं आपको दिखा रहा है हूँ तो पूरा ही रिखाऊंगा जैस्से कि आपको अच्छी समना जाए तो यह वाल बन गया अब यह वाल बन निके बाद हमने क कि एक ये वाला जास टाहिम से आया करो नहीं तो क्या होताना इसमें बार बार ओपिन करने में गड़बर दिखा देता है पूरा स्कीप कि और यहां से अबने क्लिक क्या एक रिख क्लिक किया यहां से हां तब कि और गलती से एड़ेश हो गया है अड़ाई मिज लगता है अड़ाई इड़्स क्या हो अगा है सब क्या रहे हैं कि उर्केंगल ही खीच रहे हैं तो यह बहुत बड़ी दिल तो है कि अधिया नहीं कि हमने सब पेलब अ क्या कर दिया वाँ ट्राइंग्स के लिए मालब टूडी बनाने के लिए रेडी कर दिया सब को अधिया कि कैसा वाल वाँ पनाया हम लोको augmented और किटना अच्छा कितना वृत दिख रहे हैं तो उसके parked आप इसको टूड ना यह सब कि बाद फीए इसके बाद सबंगी होगी और यह सब तो एक बाद करने के बाद राइट क्लिक और सके बाद सेलेट सिमिलर कर देना देखो सब सेलेट होगे अब वो गया सर फिर इसके बाद इन सब को यहां पर कमांड होती है 3D में जिसका नाम होता आगे लेक्चर में भी बहुच करोगे अभी तो मुझे सेलेशन बदाना इसलिए इसलिए नाम होता है इसका एक्स्टूट करना यहां पर क्लिक कर देना जैसे एक्स्टूट करोगे तुरंत इसकी हाइट आजएगी कितनी हाइट आजएगी 10 फिट हो गया देखो आपके सामने 3D त्यार हो गई अब लोग सर्क ऐसे 3D पता नहीं दीख नहीं रही है तो इसके लिए यहां पर जाना और यहां पर जाके इसके रियलिस्टिक कर देना ठीक है इसको बुद्ट वियू कंट्रोल में आके इसको रियलिस्टिक कर देना यह देखो थीडी रेडी हो गई दो मिनिट लगा मुस्किल से ठीक है और उसके बाद अब कुछ नहीं करना है यह जो 3D रेडी हो गई मालो इसके अंदर डोर विंडू भी बनाने है तो वैसे तो हमने काफी स्पेस ऐसे छोड़े हुए है कि दोर विंडू की जरोत नहीं है बट महलो बनाना ही है तो क्या करेंगे तो उसके लिए सिंपल में टेक है फिर से टॉप में जाना ठीक है अभी जो वाल है इनका वाल का काम खतम हो चुक है इनको थोड करेंग जाएगा हम सिर्फ स्टार्ट में लगा देते हैं एक डोर एक विंडू सो देट यू कन लर्न की कैसे लगाना होता है एक फिर से लियर ओपेन करो मलब बनाओ जिसका नाम रखो 3d door और एक ओर लेएर बना दो इसका नाम रखो 3d window तो अभी हमने क्या किया अभी हमने wall लेएर के जिगा पे यह वाले लेएर को हमने color दे दिया सियान कार वा इस तरीके से किया, और भी हमने पहले से चाल, र categor बनाने पहले हम चाहते हैं कि वाल हमारी ना भी खाटा दिया वाल को छाह और गजा से कहा कहाो lose किया यह गेस किया कि हमारे पास यहाम, किसेुख रगा है, मुझे किसे निभी ढवज रखिए। यहां पढ़ नगां विंडू downloading SHOT यहां नगा, विंडू लगाने के लिए ध्यृ किसे से ल१ाने मरे, रखाने के लिए missing उपण चाहरा है। Lincoln in constantly learning के परपस thirds से मिन एक विडियो यहां देजिया लेंगे लिए कैसे बीड़ों बनता है बदेखने के लिए आप और विडियों यहां को किसी कोई डाउट नहीं होगा जूट मैं चाहता हूं कि इसाद मैं डौर ही विण तो यहांपर पर दोड़ लिया और उसके बाद रेटेंगल किया और रेटेंगल करने के बाद हमने आपधा दोर रगाflu की आप यहां पर यहां लगाएंगे और एक डोर हम लोग इथर तो अभी बना नहीं है तो इधर को नहीं लगा सकते भी एक डोर चलो यहां लगा देते हैं ज़स्कित आप देख सकआओ के ज़काओ वह पर बनाना क्या से ठीक है सब्सक्राइब फिर से 3D विंडो लिया एक अंदर के तरभी विंडो लाने के पूसिस करें मुन लो यहां पर विंडो रहा है अब इसके बाद यहां से जाओ सिधे इस्यूमेट्रिक वियू में अची काम करने के लिए वायर्षत को स्साइब नोरल ऐसे अंब करने के लिए वायर्षत है वाकी काम करने के लिए वायर फ्रेम . देखो एक हमने बनाया था वें एक विंडू थी हमारी ये और एक साहथ अंदर भी थी टूटल चार विंडोस हमने यहाँ पर दिखाने के लिए रेडी किया था, तो चारों विंडोस को हम क्या करते हैं, एक्स्टूड, बताया ना भी थोड़े पले, एक्स्टूड, जैसे एक्स्टूड पर क्लिक करोगे, यह विंडोस की हाइट आ जाएगी, जनरली जो ज्याद से लाइट मतलब होता है, नीचे से ऊपर तक, और याद रखने एक चीज़ जो मिस्टेप होती है लोगों से, सायद मेरे से भी होई हो, तुमसे भी हो सकती है, वो यह कि जिसे कि तुमने 3D विंडो बनाया हुआ है, याद रखना है इस विंडो की थिकनेस, वाल की थिकनेस इसको लिया, हमने का इसको सिल हाइट लेते हैं, कितने का, त्री फीट का, यह देखो बन गया, अब सेम मेठेट है, ठीक है, आप तुरण 3D डोर भी और कर लो, और डोर के लिए सेम मेठेट है, यहाँ विंडो आपका सिल हाइट उपर कैसे चला गया, वो ठोड़ा एक पर अब बताई, आचा, यह नीचे तो समझ आ गया, कि नीचे तक ागया है, यहाँ तक आता है,सम हमज आ गया, हाँ, सरी, हाँ, अब किया किया, हमने इसको सेलेट कर लिए सबगो, और सेलेट करने के बाद, यहाँ से, लेते फीडीं, किया कर दिया, 3D मूव, जिस थीडीं म अब इसके बाद हमने का यार हम चलो बीड़ के जगह दो का भी का इसी समय कल लेते कौन बार बार इधा दोड़ते हुए आएगा तो हमने क्या कि एसको सेलेट कर लिया इसको भी सेलेट कर लिया और इसमें टाइम दो हम तो आपको मुस्के से 15-20 मैं एक्स्प्लें कर रहे हैं अब को तो तीन घंटा इसमें डालना चाहिए जो एक लेट आए हुए है जितने लोग भी साढ़े साथ के बाद उनको कम समझाएगा क्यों उन्हों समझा ही नहीं कैसे करना है तो अब इसको अब इसको में सेलेट किया हमने का रहे दूर है तो अब क्या करना है अबgram नहीं क्या करना है अबगा जब नहीं तो आपको मतलब के का रहे जी आगे बॉल जी, वाल ने कहा ये क्या, जब मैं नहीं था तो मुठ बन गए, तो अब क्या करना है? अब इस वाल में इस फिल्च भीजिद्जू को माइनस करना रहे गा ना, तो माइनस करने के लिए क्या बोलते हैं। है ये सब्ट्रेक्ट उपर है union, union मलब एक करना, subtract मलब divide करना, और intersect मतलब common object निकालना, तो हमने का subtract है, ध्यान से देखना subject कैसे यूज़ करते हैं, थोड़ा सा अलग है, subtract यूज़ करने के लिए बड़ा वाला command, right click, छोटा वाला command, right click, देखो, अब फिर से subject लेना है, लेलो, मैं one time में भी कर सकता ह पर one time में आपको सीखने को नहीं मिलेगा, इसलिए अलग अलग कर रहा हूँ, first, right click, second, right click, फिर से ले लिया, first, space बार से द्वार ले ले लिया, right click, second, right click, फिर से ले लिया, ध्यान से वही ओल लेना, जिससे minus करना है, यह हो गया, अब ऐसे ही door के लिए भी कर देते हैं, भी फिर से क्लिक कर दिया, कितना असान है न, ठीक है, first, right click, second, right click, अब सबसे बड़ी समस्या आती है, वह मैं बता देता हूँ, आपको, अगर इसमस्या हो आ या, तो मुझे अच्छा लगेगा, कि आपको समस्या लर्निंग मिली, ठीक है, वो समस्या ज्यादा तो नहीं आई, आपको सीखने के लिए, यहाँ पर देख रहो, कितना बढ़ी है, वाल की, डोर की कटिंग हो गई, ठीक है, विंडो की कटिंग हो गई, ठीक है, यहाँ पर देखो, यह विंडो की मस्त कटिंग हो गई, ठीक है, इसके बगल में देखो, विंडो की मस्त कटिंग हो गई, अं एसा कब होता है ऐसा होता है जब आपका जो वहां का टूडी है वह थोड़ा से छोटा हो जैसे कि अभी मैं अगर इसको ठीक करना चाहूं तो दो तरीके हैं एक तरीका तो है कि सिंपल यहां से एक प्रेसपूल कमाड़ लो और लेक इसको धक्का देड़ा अपने आप गाया ह हो जाए और सभा जाएगा थीक है अब लोग कर रहे हैं तो सबसे अच्छा अच्छा पिर स्पूल दो दखा देकर निगाल दो दूसरा तरीका है तरीका है कि क्या था जानते तब दूसरा तरीका है कि आपको तब इस्टेप बढ़ाने पढ़ेंगे इदे अभी लोग करे आपको फिर सुभाई महनत करना पड़ेगा अब उता है मेलत भी नहीं करना हमको तब तब कुछ मत करो यहां पढ़ जाओ और यहां पजाने के बाद कि यह कहना में दोर था तो ले खुला हैं आख और आख यहाँ पर अग्वाद दोर बनाओ याद करके दोर को थोड़ा सब दोर नहीं को चाहे तो अइसा भी बना देगा रहें कोई खरब नहीं है अब लोग से तो गलत हो गया नहीं गलत नहीं हो गया अच्छी वो सब्ट्रेक्ट हो जाएगा ना ठीक है तो यह लिया और फिर से कहे आप अपने का आप तो हम सही बना के देंगे ठीक है यहां नहीं लेना है तो डॉट इतना लो की वाल पूरा कवर हो गया पिर आपका यह अपने वाल नहीं जी और तो फेर आपने का यह वाले लिए को मुझे 3D बनाना है बना लो एक्स्टूट करके किसे क्षेवलेन उस्ट बन गया अब सब्ट्रेक्ट कर दो फिर से सब्ट्रेक्ट करने क्ली क्या करेंगे यह कमांड पहला राइट क्लिक दूसरा राइट क्लि अब एक चीज में बहुत चीज बना सकते इसके अंदर पर जैसे कि आपको मालो किसी ने बुला मुझे एक अच्छा सा क्या बोलते हैं इसके लिए स्टेर्गेस भी बना के दे दो तो दो मिनट लगेगा इस सिर्ग को इब बता देता हूं कि अपने काम पर अब ही अपना काम नहीं हो रहा है जिसके जो हम आपको बता रहत को 3D कैसे बनाते हैं तो आप यहां पर जाओ फिट से और यहां पर एक और लेयर लो जिसका नाम रखो 3D stairs और इस stairs का नाम करण हो गया तो इसके बाद इसका कुछ भी करण दे दिया अब इस stair layer को on कर लो अगर चाते हो confusion confusion ना हो तो 3D all को बंद कर लो कोई जरूत नहीं कि कि यहां से रेक्टेंगल लिया रेक्टेंगल ध्यास देखो कैसे stairs बनाते हैं कि लिया ठीक है अब देखो मुझे पता करना है कि कि इन्होंने इन्होंने में राइजर कितना रखा होगा तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दश ग्यारा बारत तेरह चोदह वंद्रह शोलह सट्रह और यहां पार ट्रामा देगा जहां तक है तो सट्रह कर दिया हुआ है आइधिंग सेविन पॉइंट सम्थिंग का इन्होंने प्राइजर रखा हुआ है थोड़ा ज्यादा रखा हुआ है पर अपने को 3D सीखना है तो उससे नहीं समझे कर जाता है मतलब यह लिया और यह लिने के बाद इसको कॉपी कर दिया वैसे तो कॉपी भी नहीं करो तो भी काम हो जाएगा ठीक है जस्ट एक ही बना लो एक बन अब देखो कि पूरा एक रहे है फिर से हमने पॉली लान लिया एक दो तीन चाल इसके बाद और आगे का लिया सब को नहीं बनाना बस एक एक करके लिया अच्छा पॉली लान चला गया एक रेटिंगल फिर से लिया यहां से लिके नहीं होता है एक रेटिंगल लेने के बाद लास्ट पॉइंट पर आगे और यहां पर और ले लिया पॉली लान करके और फिर एक और पॉली लान लिया बोलो सरी सब पर क्यों नहीं करने आप तो देखो भी मैजिक दिखाता हूं सब पर करने जरूद क्यों नहीं है अब इसके बाद जादा चाहरत है कि उसमें आपको पता रहता है 7.5 इंचेस कितने स्टेश जानी है एक दो तीन ओके जी ए सेलेट किया कॉंपी कर लिया यहां से कॉंपी कर लो या फिर सी ओ इंटर करके भी कॉंपी कर सकते हो फास्ट पॉइंट यह हो गया एक स्टेर्स यह हो गया दूसरा जाओ पर यह हो गया तीसरा स्टेर्स बन गया अब देखना चाहोगे ऐसे है अब एक स्टेर्स यहां पर है ठीक है ये वाला बट यह स्टार्ट है यहां से इसको पहले प्रेस पूल या प्रेस टूड कर लों कितना 7.5 यह किया और यह करने के बाद यहां से ज़स्ट मूब कुछ लोग की थोड़ा सा जा रहा वाओगा उपर से क्योंकि स्टेफ से ज्यादा बढ़ रहा होंगे पर आ जाएगा तो इसको फिर से से लड़ किया है इसको से लेट करने के बाद जसको क्या करना ऊपर उठाना है मैं अब प्रेसपूल कर सकते हो कोई दिक्ट नहीं है और अभी हम लोग एक्स्टूड ही उज़ कर रहते हैं तो यह दिखूए आप पे एक्स्टूड ही उज़ करते हैं प्रेश पूल और एक्स्टूड का काम लिए पर सिमिलर ही रह सकता है तो हमने 7.5 फिर से लिया और यह लेने के बाद क्यों लिया क्योंकि यह आएगा मुंद यहां पर क्योंकि इनका इस्टे कुछ ऐसा है इनको जगह बजा नहीं है और उसके बाद यहां पर सेलेट किया इसको फिर से और सेलेट करने के बाद इसको फिर से एक्स्टूड कर दिया कितना 7.5 फिट है अब गिर्ण लोग कितने इस्टे जाने हैं हमको एक तो हो गया जो अभी सामने है दो मलब एक दो तीन चार चार इस्टे जाने है तो सेलेट करो और सेलेट करने के बाद कौपी कमांड और यहां से इसको भी सेलेट करके मूव करा दो कहां तक साथ हमको लगता है 17 इंचेस रहा होगा राइजर अब ठीक है और इसके बाद यहां से फिर से सेलेट किया एक को और सेलेट करने के बाद एक स्टूड कितना 7.5 सेलेट किया और सेलेट करने के बाद इसको हमने कमार लेके अब देखो वायर फ्रेम में हमें सा करना क्योंको यह पौटि ट्रैस होते रहते हैं आप इस्टारं अफिर कश्टार लो तो आप देख लो किने स्टार जाने है एक दो थीन चार जाने है तो इसको इसको सेलेट कर लो से लेटर करने के बाद कॉपी कि एक तो इसको बहुंच गया होगा दे कोणाएंगे अभी देख लेते हैं आपके पास complete staircase बन गया है इस तरीके से जैसा आपके plan में दे रखा है कितना असान है अब आप चाहो तो अपने plan को ready कर लो ठीक है और plan को सब को open कर लो और रखो आपको सब देखने लगे गया तो अब बढ़िया तरीके से सब कुछ देखने लगा अब लोगया सब देखने ल किन रहा रहत के तो आपको मिष्में नहीं करना भी सिखेंगे यहां पर गुसिखाना था इसके व्यस some stuck ικά रहा था है यहां तक में किसी को कोई तकलीफ दूर ओल ब्लॉ बिल्डों स्टेरवस इन देब बनाने कि सों ब्रॉल्म पंटा दो ठीक है, यहाँ तक में किसी कोई प्रॉलम है क्या कमेंट करके बताओ, यहाँ तक सबको सवन्जा आ गया, wall, door, window बनाने में ठीक है, किशन, यहाँ तक सवन्जा आया नदीम, स्वपनिल, कमेंट करो, फट अपट क्योंकि अगर हें पर फिर आगे नहीं समझे आखाना राजपाल आप लेट आ थे लिए यां किकिशन को आ गया और। ईतिश्ट मैं ओ करें चलो टो मिंक्नर ने क्या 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 है 3-dy d assessment बनाना 3d window बनाना और क्या वहलते वाल और स्टेर्केस ये इछ आघ मैं दिखाता हूं कैसे आप को सिक्सान को बिजलाइस कर सकते हो बहुत आसान तरीके से इंठ है चलिए यह थो आके लिए को तो इसलिए अभी चाहते हैं नेक्स्ट पे जो लेटा रहे हो बाई मैं बता दूं आपको नहीं समझाएगा पक्का है क्योंकि एक सब इस्टिफिक दूसरे जुड़े हुए है ठीक है तो यह तो पूरा हो गया अब इसको पर स्लैब डालो फिर इसका डोर विंडो बनाओ ठी अब से दो से धाई गन्ते में पूरा रेडी हो जाएगा हमने एक रेडी करके पहले से प्रोजेक्ट हमारे पास रख दिया है कि एक्जैटली सेम हैसे ही ठीक है टाइम लेके ठीक है वाल बना लिया आप इसका मटी लोगरे लगाने के बाद आपके सामने एक कम्प्लीट प अब माल लो कि मुझे इसका किसी को एलिवेशन देना है क्या देना है तो एलिवेशन देने का तरीका क्या है एलिवेशन देने का तरीका है कि जस्ट इसका फ्रंट व्यू देख लो क्या देख लो फ्रंट व्यू तो इस ड्रॉइंग का फ्रंट व्यू अगर देखना हो ठ जेट इंटर एंटर कर दो कि अपने आप आजाएगा हो जहां बल्भी होगा अब इस जाब गया हो क्यों है जेट इंटर कर दो जहां पर भी फुल देगा इस तर राइट में लगरा है ना तो अब इसको यहां से वायर्षेंग लागा इसका फ्रंट भी है अगर कलर सेड में देखोगे तो आप यह भी देख सकते हो यह एक्जैटली ऐसा अगर बन गया तो आपका इस प्लान का यही एलिविशन है अगर आपने उस प्लान का यही एलिविशन मैच विद इस वन ठीक है ऐसा एक्जैटली दिख रहा है ठीक है तो फिर समझ जाओ कि आपका इलिविशन एकदम पर्फेक्ट बना हुआ है और आपने एकदम सही तरीके से पुली रोइंग को रोटीट किया हुआ है तो यही ए पुली जिसे आप जी यल डालते हो फिर पीेल डाल控़े ठीक है फिर उसके बाद आप डाई डाल दीे ठीक है जानना एक कि इसका सेक्षन क्या होगा तो तो पिर नहीं आए तो पर नहीं आए तो बता देना है इसका जानना है कि इसका section क्या होगा ठीक है तो top view में जाओ ठीक है top view में देखो कि section कहां से cut करना चाहिए तो section cut करने का सबसे सही जगा होता है जहां से staircase या फिर bathroom या फिर दूनों जा रहे हो यहां पर सबसे तरीके staircase मिल जाएगा ध्यान से देखना यहां पर आपको एक नई चीज मिलेगी सीखने को वायर फिर में चले जाओ और यहां पर 3D के अंदर ही देखो यहां पर कमांड है जिसका नाम में section plane जिसकी वजह से यह समय पढ़ा रहा था आपको वह कमांड यह है य section हमेशा जरूरी नहीं कि एक ड्रॉ किया जाए दो तीन चार चाहिए इतने ड्रॉ करों उसे ज्यादा तर दो से तीन लोग ड्रॉ करना पसंद करते हैं अब इसके बाद section लेने के बाद जिसक्लिक किया और थोड़ा समय पहले से कर दिया महलब बीचो बीच करना चाहे था यहां से लिया और यहां से क्लिक किया इस तरीके से और क्लिक करने के बाद इस पे जश्मने क्लिक करोंगा देखना भी क्या होगा यह मैं क्लिक किया अब देखो क्या हो गया उसको पता है कि section plane लेने का मतलब है यह माल लेना चाहिए कि नीचे का सब कट गया है जो मैंने ला और गूणों हैं किनी में अब हुआ जब सकुछन आपर सदंच शायो हुआ करहक explains 2 दी जायो तो 2 दी जायो हम तो प्र Follow-up जिस the अब ना सभी। सब्सक्राइब multim च्राइब क्या होगा झाइब कर थे क्रों गाइख यहां प्रज़िस नोर फिट्सक रहे का फीक रहे पूछ रहा इंगल दोगे वह सं यह दो क्यायों है ऐसलिश़ आपका सीक्षन पूरी तरीके सेAmand से त्टार्प please कि यहां से टिकwood को पर जा रहा है यह शेट्लिग पर किस यहां से उपर जा रहा है ये आपके अपके डूर किदोर यह एक डिटेलिंग्स आपको दिखा देगा यहां से गये और यहां से जाके यह हो गया और फिर उसके बाद ऊपर के तरफ यह बले श्टेर केस और यह टॉप नहीं है इक्जैक्टली प्रॉपर सिक्षन कटके आपके सामने रिडी है ठीक है आप 3D में देखना जाओ इस 3D म हमारा क्या बने रही है अगर आप ने टूडी बना रखा है आपको विजुलाइज करना है कि पता ने सही है कि नहीं दो मिनट लगेगा 3D डॉकर करके देख लो या फिर जब दो तीन इमेजिस को आप 3D में बना के देखने लगते हो तो आपने आप विजुलेस में स्टॉ स्टॉ है और वाँ पर 3D ब्लॉक करने के बाद यहां मैं पर देखो लिखा है 3D सेक्शन तो कटेगा यह आपके सामने यह इस प्रिदे सेक्शन क्रिएट करने के बाद यह देखो आदी करा 3D में 3D में 3D सेक्शन का मतलब क्या होता है पीछे कभी हूँ तो देख लिक किया आपके सामने बेहतरीन क्वालिटी का सिक्षन कटके आ गया 3D में 2D में तो सुनारा ही सुनारा आ गया और ये पूरा का पूरा आपका आपका अपजेट है अब लुक सर के मेरा आपजेट ऐसे ही रहेगा भोवी सरी में नहीं घड़ी इसको जव्याइट करोगे और डिलीट करोगे तो अपनी आप फिर से आ जाएगा और आपका सेक्षिन वैसे ही रहेगा टेंसन नहीं है अब लुक सर के ही की जिगह से काट सकते हैं बिलकुल भी न ये जानी के बाद जासे माल लोग आपको ये नीचे की स्टेर्ष्ट क्लियर हो गई उपर के स्टेर से कैसा दिखेगा। अगर देखो कि ध्यान से स्टेर्ष्ट को यहां तक के कॉर्नर सब्सक्राइब दिटेफ्टेंग दिया हुआ है मालोक उपर से आपको स्ट्रेयर के पोर्शन दिखें नीचे करना दिखें एलो सेलेक्ट राइट क्लिक जनरेट स्ट्रेक्शन 2D 3D ब्लोग जनरेट स्ट्रेक्शन अब क्या दिखें आपको आप केवल ओं केवल ऊपर का स्ट्रेयर दिखें नाशी आपको बताया था जो दिखें वही ड्राउ करना होता है गांड इस को सेक्शन जो दिख रहा है वही डिया नीचे का भी लोगल नहीं दिखें तो फिर से दिखें यह तो थोड़ा सा बड़ा इमेज है और छोटा इमेज भी दिखाता हूं जिसे आपको और अच्छे से क्लिए हो जाए है और छोटा इमेज क्या है गई है कि क्लिक करो है हमारा एक प्रोजेक्ट था बहुत छोटा सा तो इसको वाइर फिम आचा से बहुत जाधा है ची हो गई है बड़ ठीक है यह प्रोजेट है जिसमें बहुत चोटा सा एक बरांदा दिया हुआ है एक बैड रूम दिया हुआ है एक लिविंग रूम है किचन है एक बात रूम है बस अब इस प्रोजेक्ट को आपको क्या बोलते हैं स्रिक्षन बनाना है ठीक है यह आप आलेड यह बन चुका है अलीविशन देखो है मैंसे डिलीट कर दे रहा है उनका काम नहीं है दिखा दिया, staircase दिखा रहा है हंजी staircase दिख रहा है यहां से staircase बना दिया ते यहां से देखो और faster दे रहा है और यह हमेशा जब 30-40 प्रोजेक्ट हो जाते हैं और अच्छे से क्लिव रहता है फिर इस विंडो पर क्या लिंटल पढ़ा होगा तो देखो यह पर लिंटल दे दिया लिंटल देखने जाओगे तो यह बगल वाला भी लिंटल बाहर निकला रहा है कि देखो विंडो बाहर अब मालों सही है कि नहीं गलत है कि सही अभी दिखाऊंगा तो आप शिक्सन को ले कर आओ लेकें सेक्षिन को दो है कि तो अब दोकते करना पर तरी में और त्रीकें से क्यों क्यों साइब तोrogen है और अदियो जा है उसकेष में अधर दोक्ने के बास यहां। है यहconnect लिया है ् 5 की अधर को चाहती तूली डिखे अधर खीर से स्टॉन गार। और पुछ इस तरीके से और इसको select किया और select करने के बाद 3D rotate सबको पता है और तो सायद आना है और तो हमें सायद आन रखना ये तो रोटेट कर जाती है इस तरीके समय कर दिया और इसको select करके कि यह रख दिया वैसे मैं मैंच करने के लिए एक कर्णूर्शन लाइन वारत हूंगा सब मैंच हो जाएंगे पर इस दिखा रहे है अब देखो अभी कोई आया अभे अभी आ रहे है अभे इतना लिटा गया तुम्हारा topic तुम्हारा topic चला गया हाँ से ठीक है यहां से यह कर लिए को डिखो को अभी करषक सिक्सेन कट कर रहें थे क्रिंच कर रहे थे सिक्सेन कट कर रहें दिखा तूइ सब्सक्राइब यह देखो, तीन स्टेर से यहाँ पर दिखा दिया, फिर आगे गए, सिक्सन कट हो रहा था, सिक्सन कट होते समय क्या दिख रहा था, एक वाल आ रही थी मोटी सी, ति यह वाल हमने यहाँ पर दिखा दिया, यह देखो, बड़ी सी वाल आ गई, फिर जब अंदर के तरफ गए तो अंदर के तरफ क्योंकि section cut हो रहा है लाइन यहां से cut हो रही तो बात्रूम वाला दर्वाजा दिखेगा यह बात्रूम वाला दर्वाजा दिखा दिया हमने फिर आगे गए और आगे जैसे गए थोड़ा सा तो corner से भले मुड़े लेकिन वह बात्रूम का दूसरा दर्वा दूसरा दर्वाजा गया है तो यह लेडे दीक रहे हैं तो इंदर्वाजा दिखा दिया संपल्प इस तरीके से आपको पहले चोटी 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 ळूस को बनाना चाहिए इनके अब यह तो हो गया जो हमने मैनुवल ड्रॉकर करके देखा लेकिन अगर इसी चीज को हमको अभी जैसे हम लोग पीछे पड़ रहे थे अप्टोमेटिक में ठेड़ वाला उससे करना हो तो थो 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 कंट्रोल जेट कर लेते हैं आराम से दिखेगा यहां से जाओ आईसोमेट्रिक में कुछ करना नहीं है रियलिस्टिक में देखा एक्जेक्ट आपका ऐसा है आपको याद है आपका एलिवेशन देखलो अपना एक श्रूप बन रहा है ईसका अ कि इसका फराउय एक फड़र इ Murphy इंद छेट भी में लगा यह है ऑप बना के लगा सकते हो श्रूप लगा नहीं यह बना कब लगा सकते हो सेंच दूप सेंटियू एस तरे गदम ठीका Children इसे यहां है पुर-विह थोड़ी के लीगिаствor ऑसकित ऑफ ग centr ग saints की किया क्या है तो यहां से सिक्सन देखने के लिए हैं कि यहां पर स्क्रेट नहीं है तो पार्ट केला किया कि यहां से क्लिक किया, यहां पर क्लिक किया, अब हमें दो पार्ट में करना पड़ेगा, यहां पर सिर्फ देखने के लिए, हम पो दो पार्ट क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि एक पार्ट यह हो गया, और एक पार्ट यहां से लेके यहां तक ड्रॉ करना पड़ेगा, को कैसे कर सकते हैं तो यहां से आने के बाद अब देखिए इनका दूर बना होना चाहिए होपसों थ्रीडियम दूर बनाया हो नहीं बना तो हम बता देंगे कैसे बनता है करें दूर से विणे कम द्राइं को यहां तक क्लिक कर दिया तो पहला वहला दूर्फ कर्द कर दिया शाव कुअ को पता है यह क्लिडर नहीं हो गाईए तो इस को स्रेच किया नहीं है रइट क्लिक karo generate ठीक है कभी भी जब ऐसा कोई complicate चाहिए तो ऐसे कर लो 2D 3D block हमने 2D section किया हमने का यार बगर वेक बना कर रखो तो यह देखो यह किया 1 1 0 अभी रूखना नहीं है ठीक है क्यों इसको serate करो और delete कर दो कर दिया उसके बाद यहां से फिर हमने क्लिक किया और यहां से section फिर से लिया और यहां से हलका सा क्लिक करने के बाद direct तो ब्रॉख करने के बाद तो गलत आए गाए यह अपर तो इधर का गल लेगा यह तो इधर का भियू दिखा देगा हम कुछ यह इधर का भियू उप्यू ने हमें इधर का भी दिखाया हुआ है तो इसलिए इसको ऐसे रोग है यह देखो आवा है परफेक्ट इस तरीके से लिए परिलेनी के वाज सेक्शन प्लेइन क्योंकि हमें इधर का चाहिए राइट क्लिक जन्रेट 2D 3D सेक्शन इसको ऐसे बगर मा रख लो अभी बाद में लाया हुझे इंतर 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 अब हमने क्या की एक भी हमारा रेडी हो चुका है इसको डिलीर कर दो तक हमने इधर का ठीक आकशल इदर कट मेरा है थी क्योंकि उदर के एरिए कम हे न तो डॉड़ नहीं कर पा रहा है इदर का ही दिखा जाल बार बार इदर का भी दिखा सकते हो वह लाइन जो यहरों करता है वह फो यहरों के तरफ ही दिखाना चाहिए सर लिफ्ट से करें तो अचा हाँ और यहां से क्लिक किया और यहां से क्लिक करके एक अच्छली क्या हो रहा है न वह एरिया चोटा पड़ रहा है इसके वज़े साधो ट्रॉण ही कर पारा है ठीक है करें के पर नो अच्छली करने के पाद भी एरो था तो बदब हमारा जो अपने पहले लाइन बनाया थे ना उसके बद एक छोटा सा एरो भी दिख रहा था हाँ वैसी उपर से नीचे बनाए हम हाँ उसके बद मैं डिलीट करने जा रहा हूं नीचे कसम डिलीट कर देंगे हम अपना इधर का काम बला निकाल लेंगे ठीक है और इसके बाद वाल हम डिलीट कर देंगे इसका हम का काम नहीं है ना इधर अभी स्टार लिया क्योंकि छोटा लाइन जो रहा है ना उसक्षन तो इसके विज़ा सो ब्रॉन नहीं कर पा रहा था तो अमने क्या दिमाग लगा पूरा ड्रॉ वह बोला कि ड्रैग जो करते हैं ना निचे से उपर करने की लाइज एडर ने के फोटा सा अरो भी है जो एक साइड फेस कर रहा है यह वाला यह वाला यह वाला यह नीचे वाला बीच में सेगेंड एरो हां ठीक है वो हो जाएगा इस दो जनने टूट शेशन किया डारेट और यह करने के बाद हम इसको भी तो क्लिक कर सकते हैं यह क्लिक करने बाद वान वान जिरो है यह हमारे सामने शेक्शन लड़ी हो गया थोड़ा सा उसका सेक्शन इसका सेक्शन डिफरेंस कि वारेगा क्योंकि उसका और इसका जो डिफरेंस है वो डिफरेंस इतना सा है कि बोब में और दोजेदेश के देडा कता हुआ है इसे यह एक सएधा है यह हो गया आपने सेंटो गोलाभा और ऑपोरा पोरे सेंट यह वाला ही मैच कर रहा होगा यह तोसक्षय का कर रहा ह? तो मैचल पर यह तोकल ऑञ लला किस भूल सब्सका है जो जो प्रहते है सकते हैं। धर कोना है हुआ है और यह जो ब artili है नयूंच इंद तने है। बाद कीजिए पर लगाँ आपने की सेक्शन और काटने के बाद हमसको मिस्मैच कर सकते हैं इसको यह से साथ इदर हो गया और इदर होने के बाद फिर हमको जन्रेट 2D 3D सेक्शन किया इस तरीके से 1 1 0 इस ट्रेट वाले में तो कोई दिक्कत ही नहीं होता है कि इस वाले में थोड़ा सा आपको देखना पड़ता है कि किस तरफ से सेक्षन काट रहा है और किस तरीके से रेडी कर रहा है अब इसी का अगर 3D सेक्षन काटना हो तो ठीक है 3D सेक्षन काटना भी सेमी मैटेड रहेगा यह क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहां पर इसमें वही होगा कि आपको यहां से स्टार्ट किया तो थ्रो आउट जाएंगे तभी यह बनाएगा अब इसको सेलेट करो इस तरीके से आपका पूरा यह 3D बन जाएगा और यह आपकी 3D सेक्षन कुछ इस तरीके से बजलाई होगी रिजन यह है अच्छी कि यहां पर इन्होंने दर्वाज़े बनाए नहीं अंदर के तो इसलिए वो डारो जले डिल्यक नहीं करेगा और यह जो दर्वाज़ा इसको मैच नहीं कर पाएगा ठीक है अब लेकिन कॉंसेप्ट सेम टू सेम रहेगा इस तरीके से हम किसी भी सेक्षन को काट के उसको बहुत बहतरीन तरीके से देख सकते हैं कि हमने सही बनाए कि नहीं और टूडी में तो देखी लिए आपने की कुछ नहीं करना जो दिखे वो ड्रॉ करते चले जाना है कुछ कॉंसेट क्लियर हुआ क्या ठीक है अगर यह 3D कॉंसेट आपने सीख लिया है तो बिलीब करिये ठीक है इस तरीके से हम लोग 2D 3D सेक्षन बनाएंगे बट कम से कम आठ नौ प्लान तो आपको रेडी करना ही पड़ेगा तब जाके आपका यह बन जाएगा किसने किसने वो लाइब अला प्रोजेक्ट कम्प्लीट कर लिया कमेंड करना जो कल हमने प्रोजेक्ट दिया था कुछ में अरौ खाल लिया यह अर चलो हर एक हो वह इनको बनाके दिया हुआ है पर उनको चहःे रूम हो किया चहिए रूम और हमने दिया हुए दो रूम और एक रॉइंग रूम तो तीन रूम और एक रॉइंग रूम चाहिए तो एक्चली यह जो 32 वाला आप देख रहे थे ना पहला वाला प्रोजेक्ट जिसका में ठीडी बना रहा था यह वही लाइप प्रोजेक्ट है तो अभी में थोड़ी द अब करतेवां संदी आप अब लोग बन्झरू हो जाएगा तो बस आपको आपको स्सेल सफ़ेंग ठीडीज्व थिसकर में ठीड करना ठीडीज करना एक-ठीड़ीLegend ददू बईर명이सर प्लान नहीं इस प्लंक त्छूसकर आपNा अंप लैं आने की अधह क्लियु ऐख्र को पुछन्धू में था चार्टा לא क्या निए...... रुमस का मिनले तुम अगर मैक्सिमम में क्या हुत ऩाम आप मर्त आठी जैसे मुझे बताया नहीं जाए चाहिए जब हम प्लान में प्लान ने चाहिए वकार्फे हानि तुमने क्या हुआ हुआ है सबसे पहले चीज कि आप जो घर बनाए उस पे कहीं भी बेंटिलेशन इसू नहीं होना चाहिए चोटी सीदिन होता क्या है अगल बगल छोड़ते नहीं है तो इसमें अंदर हुमिडिटी और सफोगेशन बहुत ज्यादा होता है तो आप यह सोचना है आपको कि मैं बेंटिलेशन इंको दूं तो दूं कहाँ से ठीक है तो इसलिए थोड़ा सा आगे से वेंटिलेशन दूं अगर फिर भी लगता है कि बहुत ज्यादा लंबाई है घर की तो बीच में भी बेंटिलेशन देने का प्रयास करो या फिर staircase ऐसे बीच मिल रगा लो कि staircase के ventilation घर के इंदर चला जाए तो चला जाए थोड़ा सा पीछे से कवर कर लो थोड़ा सा आगे से कवर कर लो तो ventilation फर्ष्ट प्रायोर्टी सेकेंड प्रायोर्टी हमेसा किसी भी का होता है अंदर जाके spacious दिखना चाहिए घर यह नहीं के अंदर कहें तो फिर खड़ा होने के जगह नहीं सब रूम रूम हो गया नहीं ठीक है आपको यह तूसरी प्रायोर्टी होती किसी भी क्या बलते हैं इंजिनर के दौरा बनाए हुए घर का तीसरी प्रायोर्टेन चीज देखनी पड़ती है वह देखनी पड़ती है और प्रायवीसी तुम लोगों को अब उसने पहले बता दिया कि we are two brothers and in future हम ऐसा प्राइटी चाहते हैं कि हम प्राइवेसी मेंटेन कर सके दोनों भाई तो अब आप प्लान बना रहे हो तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि वन साइट में एक ऐसा तू बीच के टाइप सेट हो जाए चोटा नहीं देंगे रूम दे देंगे पर वो फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए अर्चा हो तो यह तीन-चार चीजे क्लाइट रिकॉर्मेंट के साब से देखो कि हमेशा प्लान बैतर बैतर होगा और हमेशा हमेशा एक चिया रखना प्लाइन को मैं तो अगर बात कर लिया फोन नहीं तो इसमें हों क्या चाहिए जो उनको चाहिए वह अगर आपने दे दिया तो कोई चेंजिंग होती ही नहीं आई अगर उन नहीं दिया तो बाद चार बार पाँलो है और प्लावेजन कर दें थकते रहें गे हैं और किसी कोई डाउट बोलो शापांश आने वाला है श पूरा बिसेश टॉपिक है ऐसा टेखनीक बताऊंगा कि जिन्दगी में कभी बी कोई कॉलम देखके आप ऐसे बता दो मिनिट के अंदर इसको ऐसे रखो इतना सब्सक्राइब कर नहीं होता जितना पिछर देखने से तो मैं प्लान रहेगा सामने तो विजुलाइजसें ज्यादा अच्छा होता है और वी कोई और किसी कोई डाउट है कि मेरा के पहले साफ लोग को बता दो यार टाइम पर जाइन किया करो ठीक है लोग आपको पता है ठीक है मैं जानता हूं कि सुभश का लेक्चेर है पर दिक्कत आपको यह होती है न जिसे किक्लास के बीच में एंट्री करने के बाद क्योंकि मैं इधू स्टुएं रहा हूं तो ग्लास के बीच में एंट्री करने के बहुत देर तक टो टॉपिक समझ नहीं आता चग रहा है तिक है और जब तक समझ आता है तब तक टॉपिक ही खतम हुआ रहता है इसलिए क्लास को टाइम पर जोइन करने का मैं क्या करता हूं अलाम लगा लेता हूं ठीक है सवाच्छ मुझिक है तो मुझिक लगा दिया हो तो सवा-च्छा संधे च्छा के बीच में बढ़ियासी बसता है बादया तरीके शालता हूं और किसी कूछ डॉट है है चला झांत किसी डाउट नहीं है तो अब क्या हो सरे इनरजेटिक कैसे होता है आप इसना मॉर्णिंग में इतु उड़ आते हैं सब बादर सो सोते हैं तो इसमें जल्दी नहीं उट पाते हैं तुमको बता है मेरी ग्लास कब तक थी पाद क्या बोलते हैं कि कल मेरा फास था जैसे तुम लोगा रहता है तो क्या बोलते साड़े गयारे के बाद मैंने कल खाया है पूरा दिन मेरा फास्टिंग में गया हुआ और सूबसे हमने क्लास लिया था इसके सबसे इंपोर्टेंट चीज तो यह होता है कि कर क्यों इसका इसके बाद में बाद मेरे पास बहुत पैसा होगा ना तब ही मैं फोकट की कारे नहीं होता है क्योंकि मुझे पता है अगर आपको डिशन क्लियर है क्या बोलते हैं मुझे यह क्रियेट करना मार्केट के अंदर पर सो लगनौ के पर सो लगना हो एक कम्पनी थी था तो ऐसने लगवा दिया था लगवाई इंटर्वी मैंने उसने प्रपर दिया था तो उसने इतना अच्छा परफॉर्म किया कि उसकी एचार और उसके टीम वाले सब हैपी थे और सबने पता पूछा था यह कहां साया हुआ तो बोले कि यह यूनिक सेमिल के गुर्खुल बैच कोई चल्दी है उससे आया अब बिलीब नहीं करोगे परसुस ने कॉल के बोलता है सर एक लड़के का रिजूम आया कई लोगों उसके पास आयता है चार के पास तो एक लड़के का रिजूम आया जिस रिजूम में लिखा हुआ था ट्रेनिंग भाई यूनिक सेमिल ठीक है और उसने दूसरा सेकेंड हुआ कि उसको सौड डिस्टिंग मार दिया मलब वो तुरंट सौड लिस्ट कर दी अब सोचो मैं कितना है कि मेरा विजन क्लियर हो रहा है कि मेरे रिजूम को देखने के बाद मलब कोई अगर यूनिक से ट्रेनिंग किया हुआ है इस लेबल की ट्रेनिंग उसकी हो जाए कि कंपनी में आपके रिजूम को देखके आपके लोगों को सौड लिस्ट कर लिया जाए बहुत बड़ा विजन है तो जब ऐसा कुछ विजन आप करेगा न तो अपनी आप एनरजी बनी रहती है और विजन अगर हमारे छोटा होगा तो फिर एनरजी छोटी होगी यह फिक्स तो बड़ता है प BraffarНाघ करेंगे मतलब जाए है धुकि व्रूट फियूचर के लिए और यहांगे इसका बस अब और फिर आपने और प्लान मोगता है फ्यूचर के लिए बट एक हपते दो हथे के बाद खीकुल में छासता है अगल करा तो इसका अवस्य हैं तरीका होता है जो पुछता हो दो लोग से इंटर्व्य को वाह इसमें ट्वाइट limit थात था था में इसको डीवाइडकर और वह फ़ेगह एक पाल रहना चायिये लो आट चाहिए जो हमेशा चेंज होता रहना चीए और एक पर्ट होना जाए जो इंड एक पार्ट कॉंस्टेंट वाला जो है उसमें तुम्हारा यह मायन कि मैं सारी टेक्नोलोजी को सीखके अच्छे से experience लूंगा काम करने की काम लाने की और काम को हैंड्यल करने की तीन चीजे सीखने पड़ दिया में ज़्याद रखना मैंने इन ती मेरा पहले से विजन था ठीक है मैरा विजन दो हजार अठारा सब्सक्राइब बिजन था कुछ ऐसा करेंगे पहले डोपर नहीं था जॉब करते थे खाते थे मस्ती करते थे गूमते थे जैसे तुम लोग भाइक पर गूमते थे लेकिन फि फीरी चीज होते है बिजनम्श को लाना दूसरी चीज होती बिजनेस को बैन तरीके से करना और तीसे चीज होती है जब काम जाज़ा हो जाए तो लोगों से सीक लिया आ की तो तुम अगब प्लान कर रहे हो कि कल तुम्हारी कंस्ट्रक्शन की सो करोड की एक हजार करोड की कंपनी हो बहुत बड़ी बात नहीं है आराम से एचीव हो जाएगा तो यह तो हो गया लॉंग टर्प क्योंकि अभी थोड़ी बन जाएगा ठीक है लेकि सौर्टम में क्या हो सकता है सौर्ट टाइम पर टास्क करें और दूसरे महिने से लास्ट वीग से उसने इंटर्व्यू देना स्टार्ट किया छे ओफर लेटर वो उसके पास रखे हुए थे जब सेलेक्शन का फाइनल चार मीना होने वाला था उससे पहले फिर मैंने उसको रिफ्रेंस देना बंद किया क्योंक करते हमने का तुम अपलाई मत करना दूसरों कपलाई करवाना इस्टार्ट कि तो यह कैसे हुआ उसकी कंसिस्टेंसी और उसका एक सौर्ट टू डू लिस्ट ठीक है यह मैं डेली करता हूं अभी आपके क्लास के बाद मुझे क्या करना मेरा फिक्स है बारावित का फिक्स ह इसके बाद का बी क्लियर करूंब यूनिंग में क्या क्या करना है तो मैं कैड़तों उसी लिस्ट की हिसाफ से चलता हूं और पुरा दिन अर्जी मनी रहते हैं तो मेरी रिस्पोस्बिल्टी एक जो बच्चे मेरे पीछे हैं जो मेरा वेट करने उनके लाइफ में थोड़ा क्योंकि मेरे को चार दिन चाना है चुट्टी पर भले ही मुझे पता है कि बहुत से लोगों चुट्टी चाहिए लेकिन मेरे वुझे से चार दिन मैं खुद लॉस करा हूं यह मुझे अच्छा नहीं लगेगा इसलिए मैंने सोचा भी करेंगे फिर संडे और मार देंगे कर लेंगे यह मार किसी का इन मेरे एक म्रा और तरस्ट किये हुए हैं उनको मेरे हाव एक साधी को रहा है तो हम चुटे और अ की यह विजन क्यों क्योंकि बड़ा विजन है तो यह रखना पड़ेगा कि हमें ऑनिस्टी दूसरा चीज लोगों ने ट्रस्ट किया है उनके ट्रस्ट को अभी तुम लोग विलीब करो तुम सब ने रखा है पर मेरा अभी क्या बोलते हैं मैं दूसरों के तरह कर नहीं सो सकता ह यह कल लिया तो मेरा काम हो गया और इस इस लाइक आपको नहीं पता हो कितनी धुआएं हमको मिलती हों कि उनके विजसे हैं हमको दुआएं बहुत पसंदे इसलिया अपने यह एक एनर्जी बूस्टर एक्टली जैसे तुमको अभी कॉल कट करूंगा साहद किसी का जाएग सर आय सेलेक्टेड इन इस कांपनी हो गया एनर्जी पूरी दिन बनी रहती है क्यों कि उसके परिवार में दस लोग होंगे कम से कम उसकी सेली अगर 20,000 भी होगी तो दस लोगों तक उखाना जाएगा कहीं न कहीं उसमें थोड़ा सांस मेरा भी होगा तो थोड़ा से नेक इरादे आकर रखोगे तो इनर्जी बनी रहती है सा मेरा मालना है कि नेक इरादों के लिए करना चाहिए मैं काम ना की छोटे मोटी विजर क्लाइकर मुझे लाग दो लाग रुपए ऐसे पैसे अर्न करने हो तो बिलीब करो इस समय मेरे पास अभी 7,000 अड़े मुझे एक म बेटी काने लगेंगे और अच्छा में लगेगा चलो किसी कोई ओडाओ तेल बोलो थैंक और बॉड मॉनिंग सार इसका रिकॉर्डड वेडियो रहेगा ना बिल्कुल अभी रिकॉर्डें में यूटूब पे तुरन डाल देगा हो थैंक जालेगा चलो जी अभी आपको क कर दो कर लिया क्या बात में सर डिजैन नहीं किया ओ सिवरात्री था ना फुड़ा हमारा इधर पुरा रात बहर रहता है मतलब सुपे को फ्री हुआ मैं मैं भी कर टेंपल गया हुआ था पर वहां पल्लोबाद आधा किलोमेटर से जारा की लाइन थी तो फिर मैंने बाहर स अब घिल झाली नियुआए नमस्कार किया मैंने का हाम मैं बाद में हाता हो क्योंके लिस्ट लंगी है टीकाल ऊ random चला रहा तो अपना Class व इसकी बात दूबार हुआ हो जिसका बस दूरूम टिन निकालना अब वो uns टेयर के बाहर कर देना और प्रेंटीटिन का साइज मिल प्रेविसी में प्रेविसी में इसा तीन नहीं बना देना बस उसी के अंदर से सब कुछ आएगा एक्सली क्यों बनाता हूं ठीक है जब मैं आपका मॉक लेता हूं तो एक बर एक्सल को गोथ रो कर लेता हूं सब्सक्राइब करना तो जिसको भी आपका लेक्सली करना तुमको भी तो जिसको भी प्रॉलम आ रही होगी मैं लाइब आ रहा हूं उसी समय करवा लेना ठीक है लेप्टॉप से आना ठीक है ठीक है थेंकिस्ट तुमको भी थी तो मैं जाता है बेंच में उबेंच नौ से दस दरोंगा और दस बजे डॉट लिंक ने जोगा आ जाना तुमको ठीक है ठीक है थीक है